प्रदानमंत्री नरेंद्र मोधी ए आजे वीडियो कॉन्फरेंसिंग ना माध्यम्थी राष्य शिक्षन नीती हेठल उच्च शिक्षन माँ परिवर्तनकारी सुधाराव माटे आयोजित सम्मेलन नुँ उद्घाटन कर्यो हतू आ प्रसंगे संबोधन करता प्रदानमंत्री नरेंद्र मोधी ए उच्च शिक्षन माँ परिवर्तनकारी सुधाराव पर पोतानों विचार व्यक्त कर्यो हतू प्रदानमंत्री जणाविहतू के देश भर्मा नवी शिक्षन नीती विशे व्यापक चर्चा थाई रही छे आ सम्मेलन ना माध्यम्ती लोकोंने शिक्षन नीती विशे विस्त्रूत माहिती मड़ छे प्रदान मंत्रिये वधुमा जणावी हतू के लाखो सूचनों पर लांबा मंथन बाद राश्ट्रिय शिक्षन नीती ने स्विक्रूत कराई छे जनी देशभर मा व्यापक चर्चा थे रही छे अलग-अलग शेत्रना लोको अलग-अलग विचार धराओ धराता लोको पोतानों मत आपी रहाए छे लंबे मंथन के बाद राश्ट्रिय स्विक्षा नीती को स्विक्रूत किया गया है आज देश भर में इसकी व्यापक चर्चा हो रही है अलग-अलग शेत्र के लोक, अलग-अलग विचार धराओं के लोक अपने वियूज दे रहे हैं, राश्ट्रिय शिक्षा नीती को रिव्यू कर रहे हैं यह एक हिल्दी डिबेट है, यह जितनी ज़ाधा होगी उतनाही लाब देस की शिक्षा व्यवस्ता को मिलेगा ये भी खुशी की बात है कि राष्ट्रिय शिक्षा नीती आने के बाद देश के किसी भी खेत्र से, किसी भी वर्ट से ये बात नहीं उठी कि इसमें किसी तरह का बायस है या किसी एक तरफा कोई जुकाव है. कुछ लोगों के मन में ये सवानाना बहुत स्वाभाविक है कि इतना बड़ा रिफार्म कागज पर तो कर दिया लेकिन इसे जमीन पर कैसे उतारा जाएगा यानि अब सबकी निगाहें इसके इम्प्लीमेंटेशन की तरफ है. इस चैलेंज को देखते हुए द्यवस्ताओं को बनाने में जहां कहीं कुछ सुधार की आवशक्ता है वो हमें सब को मिलकर के करना है. और करना ही है आप सभी राष्ट्रिय सिक्षानिती के इम्प्लीमेंटेशन में और उस काम में सीधे तोर पर जुड़े हैं. और इसलिए आप सबकी भूमिका बहुत जादा है, बहुत एहम है. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधिये वधुमा जणावी हतु के देशनी नवी राष्ट्रिय शिक्षन नीतीना अमली करण मां सव कोई सीधी रिते जोड़ायला छे. दरेक देश पोतानी शिक्षन व्यवस्था थकी पोताना राष्ट्रिय मुल्यों साथे जोड़ायलो होई छे. जे नोहेतू ए होई छे कि देशनी शिक्षन व्यवस्था पोताना वर्तमान अने आवनारी पेडियों नू भविशनू सारू घड़तर करी शके. राष्ट्य शिक्षन नीती 21 मीं सदीना नवा भारतनी आधार शिला रूपी छे. जहां तक पोलिटिकल विल की बात है, मैं पूरी तरह कबिटेड हूँ. मैं पूरी तरह आपके साथ हूँ. साथियों, हर देश अपनी सिख्षा व्यवस्था को अपनी नेशनल वैल्यूज के साथ जोड़ते हुए, अपने नेशनल गोल्ज के अनुसार रिफार्म्स करते हुए, आगे बढ़ता है. मक्सद ये होता है कि देश का एजुकेशन सिस्टिम, अपनी वर्तमान और आने वाली पीडियों को फ्यूचर रेडी रखे, फ्यूचर रेडी करें. राष्ट्रिय सिक्षानिती 21 सदी के भारत की नए भारत की फाउंडेशन तयार करने वाली हैं. 21 सदी के भारत को हमारे युवाओं और हमारी युवाओं को जिस तरह की एजुकेशन की जरुरत है, जिस्किल्स चाहिए, राष्ट्रिय सिक्षानिती पर इन बातों पर विशेश फोकस हैं. भारत को ताकत्वर बनाने के लिए, विकास की नई उचाईद पर पहुँचाने के लिए, भारत के नागरिकों को और ससक्त करने के लिए, उन्हें जादा से जादा अवसरों के उपयुक्त मनाने के लिए, इस एजुकेशन पालिसी में खास जोड दिया गया है. प्रधान मंत्री उमेरि हतु के नवी शिक्षन नीती मां हाउ टू थिंक पर भार मुक्वामा आवे उचे. आजे जे क्षेत्र मां आपले छीए, त्या इन्फरमेशन अने कंटेंट नी कोई कमी न थी. 21 मी सदी मां समगर दुनिया ने भारत पासे थी घणी अपेक्षाओ छे. भारत नू सामर्थ्य छे के ते टैलेंट ने टेक्नोलोजी नू समाधान समगर दुनिया ने आपी शके छे. मैं बहुत जिम्मेवारी से बोल रहा हूँ, वाट टू थिंग पर फोकस रहा है, जबकि इस सिक्षानिती में हाउ टू थिंग उस पर बल दिया जा रहा है. ये मैं इसलिए कह रहा हूँ, कि आज जिस दौर में हम, और ये दौर ऐसा है, जहां इन्फरमेशन और कंटेंट की कोई कमी नहीं है. एक प्रकार से बाड़ आई हुई है. हर प्रकार की जानकारी आपके मुबाइल फोन पर अविलेबल है. जरूरी ये है कि कौन सी जानकारी हासिल करनी है, क्या पढ़ना है. इस बात को ध्यान में रखकर ही, रास्ट्रिय सिक्षानिती में प्रयास किया गया है, कि जो पढ़ाई के लिए लंबा चौड़ा सिलेबस होता है, डेर सारी किताबे होती हैं, उसकी अनिवारियता को कम किया जाए. अब कोशिश यह है कि बच्चों को सीखने के लिए, इंक्वाईरी बेश, डिस्कवरी बेश, डिस्कसन बेश और एनालिसीज बेश तरीकों पर जोड़ दिया जाए. इस एजुकेशन पॉलिसी के माध्यम से टेक्नलोजी आधारित, बहतर कंटेंट और स्कोर्स के डेवलप्मेंट में बहुत मदद मिलेगी. बेजिक कम्प्यूटिंग पर बल हो, कोडिंग पर फोकस हो, या फिर रिसर्च पर ज़्यादा जोड़, यह सिर्फ एजुकेशन सिस्टी में नहीं, बलकि पूरे समाज की एप्रोच को बदलने का माध्यम बन सकता है. वर्चुल लेब, वर्चुल लेब जैसे कंसेप्ट, ऐसे लाखो साथ्यों तक, बहतर सिक्षा के सपने को ले जाने वाला है, जो पहले से ही सब्जेक्स पढ़ी नहीं पाते थे, जिसमें लेब एक्षपरिमेंट जरूरी हो. नेशनल एजुकेशन पॉलिसी, राष्ट्रिय शिक्षानिती, हमारे देश में रिसर्च और एजुकेशन के गैप को खत्म करने में भी एहम भूमी का निभाने वाली है. जुनागड शहर सहित समग्र जिल्ला ने मेगरा जाए घमरोडी नाख्यों छे. जुनागड ना विसावदर ना पिरवड गाम ना बाबु भाई गोकड भाई हिरपरा नाम ना एक व्यक्ती मोटर साइकल द्वारा पोताना गाम जता हता. त्यारे चनाका थी गुजरिया वच्चे आवेला कोज वेपर थी मोटर साइकल साथे तणाया हता. जोके आदर्म्यान तेओ थामला उपर चड़ी गया हता. जैनी जान थता मामलत्दार अने पोलिस नी टीम घटना स्थळे दोड़ी आवी हती. अने रेस्क्यू करी ने तेमने सलामत बहर कड़वामा आवेहता. बिजी तरफ माना वदर तालुकाना एक युवकनू पाणी मा तणाता मोट थयू छे. बांटवाना खाराडेमना दरवाजा खोलता, कोडवाव गमना पूल उपर पाणी आवीजता, पूल उपर मोटर साइकल साथे विरभाई रैया भाई शामल ना अढ़ार वर्षिय युवान तणाय होतो. पूर्मा तणाता आवेहता आवेहता नुम्रुत्यू निपजी हतू, अपनी साथे अमारा समवाद दाता हनेव खोखरिया जोडाया छे, तैमनी साथे वात करिये, जी हनेव जुनागड मा वर्षाद नी शू परिस्थिती छे आने रैस्क्यू माटे के वी कामगिरी थाई रही छे, जुनागड मा खुबत 14 वर्षाद छे, आन्न तो 17 वर्मा वर्षाद छे, परन्तु जुनागड मा छेला 24 वर्षाद पेड़ो छे, तेना कारणे तमाम जे सहर ना रस्ताओ पर पानी बराया छे, नदियों मा पूर आईवा छे, आन्न आपे जनाईवू ए प्रमाने मानावदर मा एक युवान पानी मा तानाई जाता तेनों मोथ तो भेसान मा पुझी से आन्ने मामलत्दार कचेरी ना जे स्टाप छे तेमने एक युवान ने बचाई हो छे, पानी मा तानाई हो छे, दाठीला पासे नो पूल एक बेसिक हो छे, विसावदर पासे नो एक पूल छे, एक पोडी जता, तानाई जता, त्यानों वहान विवात तो फोर वायो छे, वह आपने जनाईवू के जुनागट विस्तार नी अंदर खुबत सारो वर्षा ते हो छ खेड़ू तो खुश चे कारण के वर्षाद जे थियो छे, वह पन जतना तोफान के अतिरेक वगर नो वर्षाद जे कही सकाए, एक दारो जे सारो वर्षाद पेड़ो छे, साथ इत वर्षाद छे, अमुक मकानों मा पानी घुश ग्या ता परंतु अजित सुती मां क्या है मालानी के जानानी समाचार नाती, गीरनार ना जंगल विस्तार मा तेमाज गीरनु जे जंगल छे विस्तार मा पन खुबज वर्षाद छे, तमाम नदियोज छे, एमा पूर आईवा छे, अन्ने एम कैसकाई के साथ शुद्धी मा कोई अवी नुक्सानी ना समाचा मंद है अगत्यानी जानकारी माटे आपनों खुब खुब आभार, समाचार मा अगणवधिये, राजसरकार द्वारा उद्योगी के विकास ने वेगवन्तु बनावा माटे, तेमाज आत्म निर्भर गुजरात नू निर्मान करवा माटे, इंडस्ट्रियल पॉलिसी बिहजार वी जहर करवा मावी छे, जैनी जहरात करता मुख्यमंत्री विजय भाई रूपानी जनावी हतू के MSME सेक्टर ने वधु वेगवन्तु बनावा, आप पॉलिसी खुब उप्योगी बनी रहे शे, आयोजना मुजब अउद्योगीक एकम मुजब तेमना उत्पादित मालना रा करवा मां थी मुक्ती चालू रहे शे, MSME ने धिरान नी रकमना 25 टका सुधी नी आने महत्तम 35 लाख सुधी नी कैपिटल सबसीडी मलवा पात्र रहे शे, तो सर्विस सेक्टर आधारित MSME ने 7 टका सुधी ना व्याजनी रहत मर्षे, तो स्टार्ट अप सपोर्ट माटे प अमा जोगवानों लाब मर्से, जार्थी जी एस्टी लागू करमा मायू छे, क्यार्थी कंपनियोंने राज्यनी अंदर वेच्वामा आवेलों माल पर नेट S.G.S.T. कमाने वर्तर आपवामा आउतू तू, तेना काने राज्यनी अंदर वेच्वायला माल उपर सी गष्टरी करवाःमा आउति एती औरेनी मुषखलियों राज्यनी अजस्टी मार्तर नेधिलिंग करीने, तब ने ख्यार है ज्यमी पोली से मा आपड़े जे वेठ और ने पाच्वाथ अगता तहा दा, आ आपडले सब्सक्राइब एद रिल इन नियक बदी पाच्वापी देव सब्सक्राइब में परफिश क्यों आपनेडर होची है अचले उपर एक सिलिंग बार तका नी आपड़े एजी एस्टी नी जे आवक्त से एमाथी बार तका नी सिलिंग साथे एमने पाच्छू आपवामा आउसे जे उद्योग आउसे नवा एने सरकारी जमीन हमें लीज उपर आपसू अचले एने जमीन नी पुरी किमत चकवी न यह इन आ लीज जेछ से लिज सारकारी जमीन ऊपर जे लेज़े एज एillance उपर लीज नेढे इन दर वर से चेखा नी ने से जडिया किमत चंढे मना चेखा ने बारूतों पा ने चेखालू ले शेए अवा कि आगयों बyeingधिड ने से यह हमीर झायाओं के एपां आऊने स मां रिसर्च अने इनोवेशन ने पर महत्वा सरकार आप्वा मां आगे छे अने इतला माते रिसर्च डेवलोप्मेंट तेमाज प्रोदक्ट डेवलोप्मेंट मां सेंटर मां पोलीशी तो लाब थी खांगी कंपनियों न संस्था उने पाज करोर नी साहिता पर प्रदान राज्य मां मेघ राजा फरी एकवार महरबान बन्या छे एमापन सवराष्ट्रा ने दक्षिन गुजरात मां मेघ राजा पोतानी विशेश खुरूपा वर्सा विराया छे तेरे जुनागड गिर्सोमनात राजकोट सहिकना विस्तारों ने तरबोल करी दिदा छे जो ये आविशे अमारों खाज आवाल भारे वर्साद ना पगले शहरना अनेक विस्तारों मां घुटन समा पाणी भराई गया हता चनाकारणे रहदारियों और वाहन चालों कोने आंशिक मुश्केली भोगवानों वारो आव्यों हतो बीजी तरफ गर्वा गिर्नार परवत उपर पन साम्बेला धार वर्साद वरस्ता जुनागण ना वन्यविस्तारों मां सोनरक अने काडवो नदी मां पूर आवता प्रतूती सूले कड़ाए खिली उखी छे बीजी तरफ शेहरों नो बिलिंगडन डैम फरी छलकाता गिर्नार परवत नी रमणियता मां वधार उथायो छे जुनागण सहित तालुका सहित केशोद तालुकाना अनेक गामडावों मां चोथा दिवसे पन त्रोण इच जेटलो वर्साद खाबकता उतावलिया नदी मां फरी नवा नी राव्या छे सारा वर्साद ना परिणामी खेडुतों मां खुशी न माहल छवायो छे जारे निचान वाला विस्तारों मां पाणी भराता लोकोंने हाला की पड़ी हती आ तरफ सवराष्ट ना पाटनगर गणाता राजकोट शहर मां पन गत मोडी रात्रिये बे इंच जेटलो वर्साद खाबकता समगर शहर पाणी पाणी थे गयो हतु उपरवास मा पन थैला भारे वर्सादने कारणे आजी नदी मा घोडापूर आवी हतु तो आजी नदी मा जल स्तर वधता काठे आवेलू रामनात महादेवनू मंदिर पाणी मा डूबी हतु बीजी तरफ आजी नदी मा वधता पाणी ना प्रावाहने जोता आसपास ना पाँच विस्तारों ने एलर्ट करवा मा आगया छे मोडी रात्रिये शहर ना मेयर बिना बेन आचार्य पन स्थर नी समिक्षा करवा पदाभीकारियों साथे दोड़े आव्याहता राज़कोर्ट शहर मा आजी नदी मा आजी नदी मा अहा लधियार बोडा पूर आवीऊचे अब दोईशकोचों पवित्र रामनात महादेव मंदिर ना द्रश्यों छे आ लधियार फाय ब्रिगेट नी टीम मा तियार स्थर पर पोचि गयीचे समगर रामनाथ महादेव मंदिर पाणी मां गरकाव थाईगियो छे वर्ष्व जुनो रामनाथ महादेव मंदिर नो आ प्रश्ण चे स्वयम्बू अधियार रामनाथ महादेव पर जड़ा बिशेक थे रहे हो छे आजी नदी माँ पाणी नो प्रवा खुबज वदू होवा थी आसपास ना पांच जेतला विस्तार वासियों ने एलर्ट करवा माविया चे तमाम लोकों ने पाणी थी दूर रेवा माटे अपिल करवा मावियरी चे साथो साथ मंदिर माँ कोई दर्शन माटे अही नवा आवे पाणी नो प्रवा जोवा माटे नवा आवे ते माटे ओर्पोरेशन दंत्र द्वारा पन अपिल करवा मावियरी चे क्यारे लोकों ने पन अनुरोज चे के आप आजी नदी थी दूर रेशों मोरबी जिल्ला माँ छेला 24 कलाक माँ 55 मिली मिटर वर्साद नौन धायो छे जरे वाका नेर माँ 9 मिली मिटर हर्वद माँ 54 मिली मिली मिटर टंकारा माँ 61 मिली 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 मिल प्रसिद्ध यात्रधाम द्वारकामा पन वहली सवारे वरसाद वरस्य होतो। 111 मिलिमीटर भाडवर्ड मां 110 मिलिमीटर खंभालया मां 81 मिलिमीटर अने द्वारका तालुका मां 66 मिलिमीटर वरसाद वरस्य होतो। जेती निचानवाला विस्तारों मां पाणी भराई गया हाता अने लोकोंने भारे हालाकीनों सामनों करवो पड़े होतो। दक्षिन गुजरात मां लांबा विरामबाद मेगराजा महरबान थता लोकों मां आनंद चवायो हतो। नवसारी जिल्ला ना गणदेवी चिखली वांसदा सहितना विस्तार मां चूटो चवायो वरसाद वरस्यों छे तो पवन साथे वरसेला वरसाद ने कारणे किटलिक जग्याय वरुक्ष धराशाई थाया हता। तो किटलाक वरुक्ष जहर मारगो पर पड़ी जता वां विवार ने असर पहुँची हती। लोब पाक बची गए होतो जेथी खेड़ुतों मां आनंद छवायो हतो। राज्यमा छिला एक बेदिवस्ती श्रीकार वर्षा शरू थाई छे। राज्यमा सवराश्ट्र उत्तर दक्षिन अने मध्य गुजरात मां सारो वर्षाद वरस्यों छे। वात मध्य गुजरात नी करिये तो नर्मदा जिल्ला मां सार्वत्रिक वर्षा थी धर्ती पुत्रों मां आनंद छवायो छे। जिल्लाना सागबारा मां एक इंच डेडिया पाड़ा मां वीस मिलिमीटर गुरुडेश्वर मां अढ़ार मिलिमीटर वर्षाद वर्षयों हतो जना कारणे वातावरण मां ठंडक प्रस्री गई हती। वावनी करेला केड़ा करवल सहितना पाक ने जीवन दान मड़ता खेड़ुतों मां खुशिनी लहर प्रस्री गई हती। संग प्रदेश दीव मां पंड वहली सवार्थी मेग राजा महर्बान थाया हता। कोरोना महमारी ने पगले लोको अयरुवेद ने वधु महत्वा आपता थाया छे। त्यारे बोधपाठ आप्यों छे तैमा पन अमदावाद स्थित अखंडानंद अयरुवेदिक कॉलेज ना तबीव नर्स सहित सो जेटला कर्मचारियों ए कोरोना सामेनी जंग मा विशेश दाइत्व निभाव्यु छे। अखंडानंद अयरुवेदिक कॉलेज ना पांतरिस जेटला तबीवो सिविल होस्पीटल सोला सिविल अने स्वीपी होस्पीटल मा कारेरत थाया छे। आउप्रांत 61 जेटला पीजी स्कोलर्स पन कोरोना ग्रस्त दर्दियों ना उपचार सारवार मा कारेरत छे। कॉलेज द्वारा शहर मा त्यार सुधी मा लगबग 2.25 लाख उकाडा आउशधी आने कोविड किटनू वित्रण करवामा आव्युछे। तेमज विविद खांगी जाहर संस्थाओना कर्मचारियों ने पन आउशधी उकाडा वित्रण करवामा आव्युछे। एमा पण ओशधी वित्रण बाद कॉलेज तरफ्थी फोन करी तेनों प्रतिभाव पन लेवामा आव्युछे। जरू जणाय व्यक्ति साथे फोन परज परामर्श करी तैनी मार्क दर्शन आपफवामा आव्युछे। अखंडानंद आयुर्वेद कॉलेज खाते ओपीडी पन सतत कारे रत रही छे। लोगडाउन थी आज दिन सुधी 4500 थी वधारे लोको एहीं आरोग्य सेवानों लाब लेई चुक्या छे। दिन परियंसुधी आ जे शिक्षण छे ते मां कोईपण जातनों ठेरावके गैप पड़ेव न थी। अने ए रिते शिक्षण तो चालूँचे जे अमारी मुल्भूत फरत छे ते अमारे अमे निभाविये चे अने ये कामगिरी चालूँचे। अमदावाद सीटी ना दरेके दरेक ट्राफिक ना कर्मचारियों ने अमे आ दवाओ इम्मुनिटी बुस्टिंग दवाओ तथा अम्रुद पे उकाला आपेला छे। आ उपरांत फायर ब्रिगेट ना लोको तथा पोस्ट ओफिस जेतली पन छे ते दरेक जग्याए अमे आ कामगिरी करे लेजे। नर्मदा नदीनू हजारो क्यूसेक पाणी दर्यामा नव वही जाय ते माटे राजसरकार द्वारा रुप्या तैपंसो करोडनी भाडभूत बैरेज योजनानू आजे गांधिनगर खाते थी मुख्यमंत्री विजेभाई रुपाणी वीडियो कंफरंस थी इक हात मोरत कर जरे राजना सहकार प्रधान इश्वरसी पटेल भाडभूत खाते हाजर रहा ता आई योजना थी एकवीस हजार मिलियन घनफुट मीठा पाणी नो संगर था शे बैरेज योजना मां छ मार्गिय पुल्थवा थी दहेज हांसोत सूरत वच्चे ना मार्ग थी अधार किलो सूरत नी सुमूल डेरी नी चुटनी माटे मतदान आजे शरू थायू छे जेमा वालाड बैठक माटे मतदान यू जायू हतू जेमा 42 मतदारों आजे तैमना मतदान नो उप्योग करता 100 का मतदान नोंधायू छे सुमूल डेरी नी वालोड बैठक पर सूरत डिस्ट्रिक्ट बैंक ना चैर्मेन नरेश पटेले सहकार पैनल माथी उमेदवारी नोंधावी छे त्यारे सुमूल डेरी नी आज चुटनी राजकी अरिते खुब महत्वनी छे सहकार पैनल ना उमेदवार तरीके 11 मद्दार मंदण मां थी उमेदवारी करी छे आवनारा समय मा आदिवासी पसुपालोकोना हीत मा सुमूल डेरी मा उन्हों सारीरी ते काम करीज कोरोना महमारी ने कारणे द्वारकानों सुप्रसिद्ध जगत मंदिर जन्मास्ट मिना दिवसे बंध रहवानू छे द्वारका मंदिर मांटे जन्मास्ट मिनों तहवार सव थी मुटा उत्सव तरीके मनावामा आवतो हाई छे परन्तु कोरोनाने कारणे आवखते मंदिर दर्शनार्थियो मांटे बंध राखवानों नेणे करवामा आवयो छे अने आ इतिहास मां सव प्रथम वखत थावा जै रहुँ छे वहवटी तंत्र द्वारा लेवामा आवेला नेणै मुझब कोरोना संक्रमने कारणे 10 अगस्थी 13 अगस्थ सुधी मंदिर दर्शनार्थियो मांटे बंध रहाशे जो क्या समय दर्म्यान मंदिर मां पूजा आर्ती सहितनों नित्यक्रम चालू रह शे जे मां पूजा रिस सिवाय अन्य कोई भाग नहीं लेई शके 12 अगस्थे जनमास्थ मीछे त्यारे दर्शनार्थियो भगवान द्वार का धीश्थ ना दर्शन करी शकेते माटे ओनलाइन दर्शन नी व्यवस्था करवा मां आवी छे